So hello guys, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ royal Enfield Scram 411 के बारे में, जो अभी अभी कुछ देर पहले लॉन्च हो चुका है। तो चलो देखते हैं royal Enfield Scram 11 में क्या क्या फीचर्स वगैरह मिलते हैं, क्या पावर है, टॉर्क है, उसके बारे में बात करते हैं। तो चलो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में। इस बाइक में आप लोगों को 411cc इंजन मिलता है, single cylinder S O H C air cooled four stroke engine इस बाइक में दिया गया हुआ है, जो पावर प्रोड्यूस करता है 24 पी एस का at the rate six thousand R P M में और 32 एन एम टॉर्क जनरेट करता है 4250 आर पी एम में। इस बाइक में आप लोगों को 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन दिया गया हुआ है। आप बात कर लेते हैं इस बाइक के सस्पेंशन के बारे में। इस बाइक में फ्रंट में आप लोगों को टेलीस्कोपिक फोर्क के साथ 190 एम एम ट्रैवल मिलता है और रियर में आप लोगों को भी 180 एम एम ट्रैवल के साथ पीछे मोनोशॉक मिलता है। और इस बाइक का जो कार्ब वेट है वो 185 केजी के आसपास है और जो सीट हाइट है वो 795 एम एम के आसपास है, जो himalayan से 5 एम एम कम है। और जो कार्ब वेट है वो भी himalayan से कुछ 15 केजी के आसपास कम है। इसीलिए इस, इस बाइक को ट्रैफिक टू ट्रैफिक में चलाने में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मतलब ये थोड़ा बहुत लाइट वेट आप लोगों को फील होगा। तो यही मेरा एक छोटा सा वीडियो था scram 411 के बारे में। तो यदि आप लोग कंफ्यूज हो कि himalayan लिया जाए कि scram 411 लिया जाए, तो पहले मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा कि royal Enfield के शोरूम में जाओ और टेस्ट ड्राइव लो, उसके बाद डिसाइड करो कि कौन सा बाइक लेना है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय बाय।